Hello friends, welcome to Student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CUCET geography entrance syllabus के बारे में। यहाँ पर कौन-कौन से आपको टॉपिक्स कवर करने होते हैं और बतला दूं, अगर आप कोई भी पीजी की सिलेबस उठाकर देख ले जनरल कोर्सेज की, यहाँ पर जो है सिलेबस काफ़ी यूज़ होता है, क्योंकि जितनी भी आपने पढ़ाई करी यहाँ पर सेमेस्टर वन से लेकर सेमेस्टर सिक्स तक यहाँ पर सब कुछ लगभग आपसे पूछ लिया जाता है, यानी बोल दिया जाता है आपको कि आपने जो पढ़ा है उसी से हम क्वेश्चन पूछेंगे। फिर भी यहाँ पर टॉपिक आप देखें, काफ़ी सारे आपको टॉपिक्स देखने को मिलेंगे, इसे जो है आपको कवर करनी है। साथ में यहाँ पर सोर्स भी बतला दिया गया है, अगर डिस्कस करूँ तो यहाँ पर काफ़ी टाइम चला जाएगा, इसलिए जो है ओवरऑल एक आपको बता दे रहा हूँ कैसा क्वेश्चंस आएंगे, क्या होगा, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा। स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा और यहाँ पर सोर्सेज जो हैं उसे भी एक बार देख लीजिएगा, कौन से सोर्सेज से ये पढ़ने आपको बोलते हैं। यहाँ पर देखिए, अगर देखा जाए तो टोटल 18 सेक्शंस जो है उस पर डिवाइडेड है। ये सेक्शन वन आपके सामने है, जहाँ फिजिकल ज्योग्राफी आपको देखने को मिलेगा, जिससे लिथोस्फीयर होगा, फिर ओशनोग्राफी से भी क्वेश्चंस होंगे, एटमॉस्फेयर से भी क्वेश्चंस होगा, उससे और जो है बहुत सारे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, अभी बताते चल रहा हूँ मैं। यहाँ पर देखिए सेक्शन वन आपको फिजिकल ज्योग्राफी देखने को मिल रहा है, टॉपिक आपको देखने को मिलेंगे, ज़्यादा टॉपिक्स नहीं है, फिर भी जो है एक ओवरऑल देखा जाए तो काफ़ी यूज़ हो जाएगा स्टडी करने में, क्योंकि ज्योग्राफी के स्टूडेंट जानते होंगे यहाँ पर कितने डिटेल से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आप टॉपिक्स की स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, कैसे स्टडी करनी है तो आपको जो है सारे टॉपिक्स को उठाना है और यहाँ पर जो है उसके शॉर्ट्स नोट्स बनाने हैं। उसका एक जो आइडिया होता है, फंडामेंटल कोर आइडिया जो होगा वो आप ले लीजिएगा। क्वेश्चंस जो है आपको प्रोवाइड कर दूंगा, जिससे आपको समझ में आ जाएगा क्वेश्चंस कैसे आते हैं CUCET एग्जामिनेशन में। अगर अच्छा स्कोर करते हैं तो बता दो 15 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है जहां आप एलिजिबल हो जाएंगे एडमिशन के लिए, और जो है बहुत अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ भी है, सब कुछ आपको मिल जाएगा चैनल में, आप देख लीजिएगा कौन कौन सी यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी लिस्ट जो है प्रोवाइड कर रखी है मैंने, प्लेलिस्ट देख लीजिएगा या सर्च कर लीजिएगा university list CUCET Student Pedia, तो आपको मिल जाएगा। यहाँ कुछ आपको जो है सजेस्टेड रीडिंग्स देखने को मिले हैं, आप कोई भी अच्छा पढ़ सकते हैं, या अगर आपके पास अच्छे नोट्स है तो आप खुद से पढ़ लीजिएगा। Section two elements of geography यहाँ पर आपसे पूछे जाएंगे, जहाँ पर आपको बहुत सारे टॉपिक्स देखने को मिल रहे हैं। Nature and scope of geography है, ब्रीफ हिस्टोरिकल ओवरव्यू है ज्योग्राफी का, और जो है फिजिकल वर्सेस ह्यूमन है, ये geography of the study of environment, man environment relationship के अंडर बहुत सारे टॉपिक्स आपको देखने को मिलेंगे। और जो है फिर यहाँ पर देखिए एलिमेंट्स ऑफ मैप साइंस आपका है, फिर सजेस्टिंग रीडिंग आपको देखने को मिलेगी। सेक्शन थ्री में भी आपको देखिए the nature and scope of cartography से भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इसमें जो है आपको फोकस करना है स्केल में और जो है मैप्स वगैरह में अच्छे से अगर देख लीजिएगा तो जो है ईजिली आप स्कोर कर लेंगे। यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस इससे भी आते हैं, कुछ सालों से ट्रेंड रहा है कि यहाँ पर जो है कॉमन क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं, तो क्वेश्चन मैं ज़रूर प्रोवाइड करूँगा जिससे आपको आइडिया हो जाए। आप जो है यहाँ पर कुछ बुक्स आपको मेंशन होंगे वो भी यूज कर सकते हैं। सेक्शन फोर की बात करें तो यहाँ पर जो है जियोमॉर्फिक एजेंट एंड प्रोसेस से यहाँ पर क्वेश्चन है, अर्थ डायनेमिक से है, जियोमॉर्फिक हजार्ड से क्वेश्चंस आएंगे। फिर जो है कुछ रीडिंग्स आपको दे दिए गए हैं। सेक्शन फाइव की बात करें तो ह्यूमन ज्योग्राफी से क्वेश्चंस होंगे और ह्यूमन ज्योग्राफी काफ़ी ह्यूज है खुद में, तो यहाँ पर कोशिश करेगा एक बार जो है अच्छे से सारे टॉपिक्स को देख ले ह्यूमन ज्योग्राफी में, ताकि यहाँ पर जो है अगर क्वेश्चंस आए तो ईजी क्वेश्चंस होते हैं, आपसे छूटे ना। सेक्शन थ्री की यहाँ पर जो है बात करें तो माइग्रेशन वगैरह यहाँ पर पूछे जाएंगे, माइग्रेशन के भी टॉपिक होंगे।
और जो है कुछ रीडिंग। सेक्शन सिक्स की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रिप्रेजेंटेशन ऑफ ज्योग्राफिकल डाटा है, यानी प्रैक्टिकल से आपके क्वेश्चन होंगे, मेथड ऑफ शोइंग रिलीफ होगा, या सर्वेइंग से क्वेश्चन हो सकते हैं और कुछ रीडिंग्स आपको बता दी गई है, जो कि यहाँ पर जो है देखिए बहुत सारे रीडिंग्स है, ज़रूरी नहीं कि किसी को भी पढ़ लें। अगर आपके पास अच्छा नोट्स है, आपने पढ़ा होगा ग्रेजुएशन में, तो उससे बिल्कुल रिविजन कीजिए, हो जाएगा। सेक्शन सेवन की बात करें तो यहाँ पर फिर से फिजिकल ज्योग्राफी में क्लाइमेटोलॉजी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, definition, significance of climatology, atmospheric moisture, humidity से होगा। यहाँ पर जो है एयर मासेस एंड फ्रंट से भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और बहुत सारे आपको टॉपिक्स देखने को मिलेंगे। क्लाइमेट क्लासिफिकेशन है जिसमें आपको क्लासिफिकेशन पढ़ने होंगे बहुत सारे। यहाँ सेक्शन सेवन की बात करें तो इकोनॉमिक ज्योग्राफी से क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये भी ह्यूमन ज्योग्राफी का पार्ट है और देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है इकोनॉमिक ज्योग्राफी, तो ज़्यादा फोकस इस पर कीजिएगा। काफ़ी लोग जो है अलग एस्पेक्ट्स में देख लेते हैं, पर इकोनॉमिक ज्योग्राफी पे ध्यान दीजिएगा। डेफिनेशन इसको ऑफ इकोनॉमिक ज्योग्राफी, फिर एग्रीकल्चर है, यहाँ पर फ्यूल पावर रिसोर्स है, तो और करंट से जो है क्वेश्चन आते हैं रिसोर्स ज्योग्राफी में और जो है इकोनॉमिक ज्योग्राफी में, तो आप यहाँ ध्यान दीजिएगा। थोड़ा रीडिंग्स कुछ बता दिए गए हैं, जरूरी नहीं है अगर पहले आपने पढ़ा, अगर नहीं पढ़ा है तो रीडिंग्स जरूर देख लीजिएगा। सेक्शन नाइन की बात करें, representation of temperature, pressure, rainfall data और जो आइसोथर्म, आइसोबार, आइसोसेट्स क्या है, representation of statistical data, classification of Indian meteorological observatories और बहुत सारे आपसे उसी से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और आप देख लीजिएगा सारे टॉपिक्स। यहाँ पर जो है सेक्शन टेन में देखिए फिजिकल ज्योग्राफी से, ओशनोग्राफी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ओशनोग्राफी देखिए अगर सिलेबस अगर आप देखें तो ज़्यादा यूज़ नहीं है एज कंपेयर टू क्लाइमेटोलॉजी। यहाँ पर जो है कोशिश करें उसे पूरा ही पढ़ लेने की, यहाँ पर जो है टॉपिक्स ना देखें, यहाँ टॉपिक्स देखकर कुछ फ़ायदा नहीं है। आपने जो सिलेबस फॉलो करा है और वो उसी से क्वेश्चन आएगा, अगर नहीं करा तो आप पढ़ लीजिएगा इसे। सेक्शन यहाँ पर इलेवन की बात करें तो इकोनॉमिक ज्योग्राफी देखने को मिलेगा, जहाँ आपको माइनिंग इकोनॉमी, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज और जो है nature and trends of industrial trade, transport आपको देखने को मिलता है। फिर कुछ आपको सजेस्टेड रीडिंग्स बता दिए गए हैं। फिर यहाँ पर जो है देखिए इकोनॉमिक ज्योग्राफी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैंने बोला आपको दो टॉपिक्स आप देख सकते हैं, यहाँ पर तुरंत आ गए दो टॉपिक्स। सेक्शन ट्वेल्व में देखिए पहले रिप्रेजेंटेशन एनालिसिस ऑफ रिलीफ और यहाँ यूज़ ऑफ मेट्रोलॉजिकल इंस्ट्रूमेंट है, फिर सर्वे आपका यहाँ पर आ जाएगा। फिर जो है बात करें थर्टीन में कौन है तो ज्योग्राफी ऑफ इंडिया से आएगा। फिजिकल एस्पेक्ट आपको देख लेना है, जहाँ बहुत सारे सब टॉपिक्स आपको देखने को मिल जाएंगे। क्लाइमेट वगैरह होंगे, लोकेशन होगा, सोइल टाइप होगा, पावर रिसोर्स होगा, रिसोर्सेज को जो है ध्यान आपको देना है इंडियन कॉन्टेक्स्ट में भी। यहाँ पर जो है कुछ रीडिंग्स बता दिए गए हैं। यहाँ बात करें फोर्टीन यहाँ पर कौन से है तो यहाँ पर काफ़ी सारे सब टॉपिक्स आपको देखने को मिलेंगे। इसमें जो है क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे रिसोर्स एंड इन्वायरमेंट, और रिसोर्स को जब पढ़े इन्वायरमेंट के कॉन्टेक्स्ट में जरूर पढ़िएगा उसे। मीनिंग, नेचर एंड कंपोनेंट्स आपसे पूछा जाएगा, water resource, their economic and environmental significance आपको पढ़ना है। साथ में और भी बहुत सारे सब टॉपिक है, सबको डिस्कस करूँ तो यहाँ पर काफ़ी टाइम लग जाएगा, ठीक है, इसलिए आप देख लीजिएगा।
यहाँ पर देखिए जो 15 आपकी टॉपिक है उसमें जो है कौन कौन से पूछे जा रहे हैं, general principle of classification of projections. यहाँ पर प्रैक्टिकल से होगा, जितने आपने मैपिंग की टेक्निक पढ़ी है, जितने मैप प्रोजेक्शंस आपने करे हैं उसे देख लीजिएगा, क्या यूजेस है वो देख लीजिएगा, कब हुआ था, कैसे यूज हुआ, करना है और जो है कहाँ रिलेवेंट है वो आपको ध्यान देना होगा इसमें। बात करें यहाँ पर सेक्शन सिक्स की geography of India, people and economy आपको पढ़ना है, कल्चरल लैंडस्केप देख लेना है, अर्बनाइजेशन में फोकस करना है। यहाँ पर अर्बनाइजेशन चैलेंज प्रॉब्लम्स में जरूर ध्यान दीजिएगा, industrial development, location, changing nature of Indian economy इस पर देख लेना है, और जो है इंटरनेशनल ट्रेड, ग्लोबलाइजेशन इस पर आपको ध्यान देना है। कुछ रीडिंग्स आपको बता दिए गए हैं जो आप देख लीजिएगा यहाँ पर, जो आपको अच्छा लगे अगर पहले आपने नहीं पढ़ा। यहाँ पर रिसोर्स देखिए, यहाँ पर जो है सेवनटीन आपको टॉपिक देखने को मिल रहा है वो है रिसोर्स एंड इन्वायरमेंट से। और रिसोर्स इन्वायरमेंट मैंने पहले भी बताया आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इकोनॉमिक ज्योग्राफी से समहाउ रिलेटेड है यहाँ पर, तो ये टॉपिक आप ध्यान दे दीजिएगा, इन्वायरमेंट के जो है कंटेक्स्ट में स्टडी कीजिएगा, इस पर आपको बहुत सारे टॉपिक्स देखने को मिलेंगे, meaning, definition, component of environment, ecology, ecosystem, ecosystem, classification of environment, natural and human, human resources के बारे में है, पॉपुलेशन प्रेशर, फिर जो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन क्या है, इन्वायरमेंटल हजार्ड क्या है, तो ये सारे आपको चीज़ पढ़ने हैं, इंपैक्ट ऑफ ह्यूमन एक्टिविटीज़ पढ़ने हैं, ठीक है। तो ये जो है आप कर लीजिएगा कवर। साथ में बात करें यहाँ पर 17 जो कि यहाँ की आखिरी टॉपिक है, उसमें क्या है, स्टैटिकल मेथड है आपका। यहाँ प्रैक्टिकल वाला पार्ट होने वाला है जहाँ आपको इजी टॉपिक्स देखने को मिलते हैं, जैसे मीन, मीडियन, मोड और जो है स्टैंडर्ड डिवीजन, टोपोग्राफी मैप देखने को मिलेंगे, सर्विंग देखने को मिलेंगे, जहाँ प्लेन टेबल सर्वे आपका होगा। और बता दूँ यहाँ प्लेन टेबल सर्वे जो है कवर कर लीजिएगा अच्छे से, यहाँ क्वेश्चन जरूर एक रहता है प्लेन टेबल कर सर्वे से। यहाँ पर ऑल टुगेदर देखा जाए तो काफ़ी ह्यूज टॉपिक है, तो आप सोच रहे होंगे कैसे कवर किया जाए, तो बता दूं बहुत सारे टॉपिक्स ऑलरेडी आपने पढ़े हैं, जनरल क्वेश्चंस निकल कर आते हैं जो आप जो है बिना पढ़े ही बना लेंगे, पर पढ़ने से होगा क्या, आप जो है अच्छा स्कोर करेंगे और जो है कहीं ना कहीं आप जो है यही मेरिट आपका बनाएगा, अच्छा आप स्कोर करेंगे तभी आप जो है कम्पीट कर पाएंगे अदर स्टूडेंट को, क्योंकि वो भी स्टडी कर रहे हैं, वो अच्छा स्कोर करते हैं, तो आपके चांसेस कम हो जाएंगे किसी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए। तो होप आपको समझ में आ गई हो, कुछ डाउट हो इसके रिगार्डिंग तो बिल्कुल पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा आंसर करने की। Thanks for watching, best of luck.